नमस्कार मैं हूनी रजकुमार और आप देख रहे हैं मीडिया नियूज वक्त हो गया है आज के ताज तरीन ख़बरों का मटरास है कोर्ट ने आज 11 जिलों में RSS की रैली को मंजूरी दे दी है जहां अश्टमी को लेकर रैली निकालने के लिए RSS ने यारियां पूरी की है उत्तर परदेश की योगी आदितनात सरकार नवरातरी के अबसर पर सब ही समूदाय तक पहुँच बनाने के लिए आज 1100 लर्कियों के लिए खन्या पूजन का आयोजन कर रही है जिसमें योगी आदितनात भी सामिल होंगे उत्तर परदेश के पुर्वसियम अखलेश यादब द्वारा कॉंग्रेश को मौका प्रस्त करने पर यूपी कॉंग्रेश के परदेश अध्धक्ष आजयराय ने कहा कि जिसने अपने पिता का सम्मान नहीं किया वो हमारा सम्मान क्या करेंगे इस पर अखलेश यादब ने कहा कि बात पिताजी पर ना पहुँचे तो अच्छी है अगर हम बाप पर उतर आए तो समाजवादी पार्टी भी जवाब देना जानते हैं बिहार के सियम नितीज कुमार ने एक बार फिर्ज से कहा कि बीजेपी से दोस्ती का सवाल ही नहीं होता नितीज कुमार ने तेजस्वी आदब को लेकर कहा कि यह बच्चा हम लोगों के साथ है हम लोग एक साथ काम कर रहे हैं पंजाब के पुरुवित्मंतरी की जमानत अरजी पर 23 अक्टूबर को सुनवाई होना है जहां PCS अधिकारी समेत कई लोगों के नाम है सामिल हर्याना सरकार सालाना 80,000 से कम आये वाले अनुसुची जाती परिवारों को डेड़ लाख रुपे तक रिन देने जा रही है इसके लिए BPS परिवार निगम की वेबसाइट पर जाकर रिन आवेदन फॉर्म भर कर जिला कार्याले में जमा कर सकते हैं दोस्तों आगे बरने से पहले आपसे रिक्वेश्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज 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 लाइक और कमेंट कर जिए क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतिजार कर रहा हूँ और जैसे ही आपके लाइक और कमेंट आते हैं हमारे खुसियों का ठिकाना नहीं रहता आज है नवरातरी की महाश्टमी पर्व जिसे लेकर देश भर के मंदिरों में सुबह से ही भक्तों की भारी भीर देखने को मिल रही है वहीं आज महलाएं माता की डाली भी भरेंगी केंद्रे ग्रेह मंत्री अमिस साह आज मद पर्देश के रीवा पहुँचेंगे जहां वे विधान सभा चुनाओ को लेकर पार्टी कारकरता और नेताओं के संग बैठक करेंगे बता दें कि पिछले विधान सभा चुनाओ में भाजपा ने विंद छेतर की 30 में से 24 सीटों पर जीत दर्ज की थी केंद्र की मोधी सरकार के खिलाफ आज कॉंग्रेस पार्टी निकालेगी प्रतिग्या रेली जहां दिल्ली में सरकों पर उतरेंगे हज़ारों कार करता भारत और न्यूजिलेंड की टीम के बीच आज धरमसाला करकेट एस्टेडियम में मैच खिला जाएगा जहां दोनों ही टीम धरमसाला पहुंच चुकी है चक्रवाद तेज से बदलेगा मौसम का मिजाज आज से देश के तीन राजियों में मध्यम वारिस, तूफान और बर्फवारी की चेतावनी जारी की गई है हिमाचल परदेश कॉंग्रेस अध्धक्ष परतिभा सिंग आज मंडी के दोरे पर रहेंगी जहां वे विभिन कारकरताओं के सम्मेलन में सिर्कत करेंगी और जिला अस्तरिये सांस्कृतिक कारकरम के समापन समारोह में भी भाग लेंगी राज्थान विधान सभा चुनाव की सरगर्मी तेज हो गई है जहां कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने अपने अपने परत्यासियों के नामों की घोसना करना सुरू कर दिया है कॉंग्रेस ने जहां पहले उमिद्वारों की लिश्ट जारी की है वहीं बीजेपी ने दूसरे उमिद्वारों की लिश्ट भी जारी कर दी है वही इन दोनों परमुख पार्टियों के अलावा आमाद्मी पार्टी, जेजेपी, बीएसपी, सहित, कई छेत्रिय पार्टी भी अपने उमिदवारों को मैदान में उतार कर खेल को तिकोना बनाने में लगी हुई है जिला अधिकारी कृतिका, जोटसा और पुलिस अधिक्षक सोमेन बर्माद्वारा तहसिल कादीपूर छेत्र अंतरगत, अगामी विजय दस्मी के उपलक्ष में जै धरम मंगल पांडे बावा मेला विकास खंड मोतीगरपूर की तैयारियों के सम्मध में निरक्षन किया गय और अधिकारियों को उचित निर्देश दिये गए, काली बाज प्रधाना ध्यापक ससी बाला को सुल्तानपुर जिला बेसिक सिक्षा अधिकारी ने किया निलंबित, सोसल मीडिया पर टीचर का बाल खीचते और सिक्षक अनुदेशक पर चपल उठाते वीडियो हुआ था परधान मंत्री ने गिनाई देश की सफलता, अतिसगर विधान सभा चुनाओ के पहले चरन की 20 सीटों पर 227 परत्यासियों ने पर्चा भरा है, जहां 7 नमंबर को डाले जाएंगे वोट, वहीं दूसरे फेस का नामंकन आज से सुरू हो रहा है जम्मू कस्मिर पुलिस में बड़ा फेर वदल देखा गया, जहां डॉक्टर विनोध कुमार को जिला जम्मू का SSP बनाया गया है, वही जितेंद सिंग को मिली है जिला उद्धम पुर पुलिस की जिम्मेदारी, जबकि IPS अधिकारी आसीज कुमार मिसरा को स्रीनगर पुल दिल्ली के लिए रवाना की गई, गुजरात में नवरातरी के मौके पर गरवा खेलने के दौरान बीते 24 घंटे में 10 लोगों की मौत हो गई है, जहां ताजा मामला कपरवंज का है, दोस्तों मैं देख पा रहा हूँ कि आप में से अधिकांस लोगों ने निउस को लाइक क प्लीज प्लीज वे भी निउस को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और साथ में सेर भी कर दें ताकि आप और आपके जानने वाले रह सकें निउस से अपडेट तो ये थी आज की ताजातरीन खबरें, ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए, नोटिकेशन बेल को दवाईए, वीडियो को लाइक किजिए और ज्यादा ज्यादा सेर किजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट